हेलो दोस्तों नमस्कार। अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है जहां पठानकोट में आज कारगिल दिवस के मौके पर घुसे आतंकवादी। jammu में हाई अलर्ट आर्मी स्कूल कर दिए गए बंद। बताएंगे क्या कुछ बड़ा होने वाला है। जी हां दोस्तों, तो वहीं कारगिल दिवस पर PM Modi की pakistan को बड़ी चेतावनी, कहा हमारे सैनिक पूरी ताकत से आतंकवाद को कुचल देंगे। तो वहीं बताएंगे भारत की डिफेंस सिस्टम ने इतना बड़ा मुकाम हासिल किया है दोस्तों, 15,800 फीट ऊपर से उड़ा दिए जाएंगे चीथड़े। बताएंगे क्या है बड़ी खबर, क्या मुकाम हासिल किया है भारत की मोदी सरकार ने। तो वहीं भारत के साथ नाटो जैसा हो व्यवहार, पाकिस्तानी करतूतों की बनाओ लिस्ट। अमेरिकी संसद में विधेयक हुआ है पेश, जानकर हर भारतीय को होगी बड़ी खुशी। बताएंगे क्या है इस विधेयक में। तो वहीं भारत चीन सीमा से लौट आएंगे हजारों सैनिक। आसियान में विदेश मंत्री जयशंकर और चीनी मंत्री के बीच ऐसा क्या बात हुई जो बनने वाला है ऐतिहासिक। दोस्तों एक से एक बड़ी खबर बताएंगे, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले अपने देश भारत का पुरजोर समर्थन करते हैं तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कहिएगा। बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां पठानकोट में दिखे संदिग्ध आतंकवादी, jammu में हाई अलर्ट आर्मी स्कूल किए गए बंद। जहां pakistan भर भर कर भेज रहा है कश्मीर में आतंकवादी, विदेशी मदद से खोद रहे हैं टनल। बता दें jammu इलाके में सेना हाई अलर्ट पर है और यहां पूरी तरह से चौकसी बरती जा रही है। दरअसल पंजाब के पठानकोट जिले में कुछ संदिग्ध देखे गए हैं। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक एक महिला की ओर से सेना को यह सूचना दी गई, जिसे गंभीरता से लेते हुए jammu में हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है। एहतियात के तौर पर jammu में आर्मी स्कूल शनिवार तक बंद कर दिए गए हैं और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिहाज से कई सारे कदम उठाए जा रहे हैं। सेना और रक्षा प्रतिष्ठानों पर सुरक्षा उपाय बढ़ा दिए गए हैं। इसके अलावा पंजाब पुलिस ने एक संदिग्ध का स्केच भी जारी किया है, जिसके बारे में किसी भी तरह की सूचना मांगी गई है। बता दें इस तरह jammu kashmir में आतंकवादियों की घुसपैठ के प्रयास जारी हैं। इसको देखते हुए सुरक्षा बल भूमिगत और सीमा पार सुरंगों का पता लगाने में जुटे हैं। इसके लिए सांबा सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर अभियान शुरू किया गया है। पुलिस अधिकारियों ने बताया है कि विशेष उपकरणों से लैस बड़ी संख्या में पुलिस और सुरक्षाकर्मी इस काम में लगे हुए हैं। इसके तहत सीमावर्ती क्षेत्रों की बारीकी से जांच की जा रही है। साथ ही घनी झाड़ियों और जंगली इलाकों पर अधिक फोकस किया जा रहा है, क्योंकि ये आतंकवादी 50 से 60 की संख्या में jammu में घुसपैठ कर रहे हैं। अभियान में शामिल पुलिस अधिकारी ने बताया कि सीमा पार किसी भी सुरंग की मौजूदगी का पता लगाने के लिए व्यापक सुरंग रोधी कवायद शुरू की गई है। जी हां, यानी कि pakistan भर भर कर कश्मीर में आतंकवादियों को भेज रहा है, वो भी विदेशी मदद से टनल खुदवा करके टनल के अंदर से कश्मीर में प्रवेश करवाने की कोशिश कर रहा है, जिसकी भारतीय सेना अलर्ट होकर के पता लगाने की कोशिश में लगी हुई है, लेकिन माना यह जा रहा है कि आज कारगिल दिवस के मौके पर यह बहुत बड़ा आतंक फैलाने की प्लानिंग में है। अब देखना यह होगा कि भारतीय सेना क्या इस प्लानिंग को फेल कर पाती है। अब इस पर आपकी जो भी राय हो, all the best Indian army कहना मत भूलेगा। तो वहीं आपको बता दें, आज कारगिल दिवस के मौके पर PM Modi ने कहा, pakistan को दी चेतावनी, कहते हुए कि हमारे सैनिक पूरी ताकत से आतंकवाद को कुचल देंगे। जी हाँ, चेतावनी देते हुए PM Modi ने कहा कि उसके नापाक मंसूबे सफल नहीं होंगे, क्योंकि हमारे सैनिक पूरी ताकत से आतंकवाद को कुचल देंगे और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। लद्दाख के द्रास में कारगिल विजय दिवस के मौके पर श्रद्धांजलि समारोह के दौरान बोलते हुए PM Modi ji ने कहा कि कारगिल विजय दिवस हमें बताता है कि देश के लिए दिए गए बलिदान अमर है। मोदी जी ने कहा कि आज लद्दाख की राजसी भूमि एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होगी। कारगिल की विजय जीत के 25 साल पूरे हो गए हैं। कारगिल विजय दिवस हमें याद दिलाता है कि हमारे राष्ट्र के लिए किए गए बलिदान शाश्वत हैं और हमेशा याद किए जाएंगे। जैसे जैसे समय बीतता है, दिन महीनों में बदल जाते हैं, महीने सालों में और साल सदियों में बदल जाते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वालों के नाम हमारी सामूहिक स्मृति में हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं। तो दोस्तों, वहीं सबसे बड़ी खबर बता दें, शिंकुला टनल को लेकर बड़ी खबर, नापाक हरकत पर 15,800 फीट ऊपर से उड़ा दिए जाएंगे चीथड़े दुश्मनों को सीधा पैगाम। दोस्तों, कारगिल विजय दिवस के मौके पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लद्दाख में शिंकुन ला सुरंग लिए पहला विस्फोट करके इस कार्य का उद्घाटन कर दिया है। आपको बता दें कि शिंकुन ला सुरंग दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित सुरंग होने वाली है। PM Modi ने वर्चुअल माध्यम से लद्दाख के द्रास से कुछ दूरी पर इस परियोजना का उद्घाटन किया है। शिंकुन ला सुरंग आम लोगों के साथ ही भारतीय सेना के लिए भी काफी अहम होने जा रही है। आपको बता दें, शिंकुन ला सुरंग का निर्माण नीमू पदुम दारचा रोड पर लगभग 15,800 फुट की ऊंचाई पर किया जाएगा। इसका निर्माण लेह के क्षेत्र को हर मौसम में कनेक्टिविटी की सुविधा देने के लिए किया जा रहा है। जब इस सुरंग परियोजना का कार्य पूरा हो जाएगा तो शिंकुन ला सुरंग दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग होगी। जानकारी के मुताबिक शिंकुन ला सुरंग आम लोगों को तो फायदा पहुंचाएगा ही, इसके साथ ही ये सुरंग भारतीय सेना व सशस्त्र बलों को उपकरणों की तेज एवं कुशल आवाजाही में फायदा पहुंचाएगी। इसके साथ ही शिंकुन ला सुरंग की मदद से लद्दाख में आर्थिक और सामाजिक विकास को भी बढ़ावा मिलने की उम्मीद है। जी हाँ दोस्तों, तो वहीं बता दें, भारत के साथ नाटो जैसा हो व्यवहार, पाकिस्तानी करतूतों की बनाओ लिस्ट, अमेरिकी संसद में विधेयक हुआ पेश। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की रूस यात्रा पर अमेरिका ने निराशा व्यक्त की थी, लेकिन इसके बावजूद वहां के सांसद भारत को प्राथमिकता के आधार पर अधिक तरजीह देने की पैरवी कर रहे हैं। एक अमेरिकी सांसद ने अमेरिकी सीनेट में एक विधेयक पेश किया है। इसमें मांग की गई है कि टेक्नोलॉजी शेयर करने के मामले में भारत के साथ उसके सहयोगी जापान, दक्षिण कोरिया और नाटो जैसा व्यवहार किया जाए। ये विधेयक गुरुवार को फ्लोरिडा के सांसद मार्को रूबियो ने पेश किया। यही नहीं, उन्होंने pakistan पर भी नकेल कसने की मांग की। उन्होंने कहा कि अगर pakistan भारत में खास तौर पर jammu kashmir में किसी भी तरह के आतंकवाद को बढ़ावा देता या आतंकियों की सहायता करता पाया जाता है तो उसे अमेरिकी मदद नहीं मिलनी चाहिए।
उन्होंने कहा कि Pakistan को मिलने वाली अमेरिकी मदद पर प्रतिबंध लगना चाहिए। ट्रिब्यून की रिपोर्ट के मुताबिक बिल में मांग की गई है कि अगर भारत रूसी सैन्य उपकरणों का इस्तेमाल करता है तो भी उसे प्रतिबंधों से छूट दी जाए। इस बिल को अमेरिका भारत रक्षा सहयोग एक्ट कहा जा रहा है, जिसका उद्देश्य द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ाना है। अमेरिकी सांसद का मानना है कि भारत चीन की बढ़ती आक्रामकता का सामना कर रहा है। तो वहीं बता दें, भारत चीन सीमा से लौट आएंगे हजारों सैनिक। आसियान में विदेश मंत्री जयशंकर जी और चीनी मंत्री के बीच ऐसा क्या हुआ, बता दें भारत और चीन सीमा विवाद में दोनों देशों के बीच एक खास मुद्दे पर सहमति बन गई है। भारत और चीन जल्द ही अपनी अपनी सेनाएं सीमा से हटा लेंगे। आसियान में विदेश मंत्री जयशंकर जी और चीन के विदेश मंत्री वांग यी के बीच मुलाकात में कुछ मसलों पर हुई गहन बातचीत के बाद भारत सरकार की ओर से यह बात जाहिर की गई है। दोस्तों, भारत सरकार की ओर से कहा गया है कि भारत और चीन ने लंबे समय से चले आ रहे गतिरोध के कारण विवादित सीमा पर तैनात हजारों सैनिकों को वापस बुलाने के लिए तत्काल काम करने पर सहमति जताई है। दरअसल यह सीमा रेखा पश्चिम में लद्दाख से लेकर भारत के पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश तक चीनी और भारतीय क्षेत्रों को अलग करती है, जिस पर चीन अपना पूरा का पूरा दावा करता है। भारतीय विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर जी ने लाओस में Association of South East Asian Nations की बैठकों के दौरान गुरुवार को अपने चीनी समकक्ष वांग यी से मुलाकात की, जहां उन्होंने विवादित वास्तविक नियंत्रण रेखा पर लंबित मुद्दों के शीघ्र समाधान की आवश्यकता पर बल दिया, जो दोनों एशियाई दिग्गजों द्वारा साझा की जाने वाली लंबी हिमालयी सीमा है। दोस्तों, इन खबरों से एक चीज तो माननी पड़ेगी कि भारत की कूटनीति के आगे पूरा दुनिया आज पस्त हो चुका है। पूरी दुनिया भारत की कूटनीति की फैन बन चुकी है। जी हाँ, आज भारत जैसा कूटनीति किसी के पास नहीं है। ऐसे में इसका सबसे बड़ा श्रेय दोस्तों आप किसको देना चाहेंगे, कमेंट में लिखकर अवश्य बताइएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां इराक और सीरिया में अमेरिकी सैन्य ठिकानों पर बड़ा हमला ईरान समर्थित आतंकियों पर, इसको लेकर है डाउट शक। जी हां, इराक और सीरिया में अमेरिका के नेतृत्व वाले जिहादी विरोधी गठबंधन के सैनिकों के ठिकानों पर गुरुवार को और शुक्रवार को कई हमले हुए हैं। इन सैन्य ठिकानों पर कई रॉकेट दागे गए हैं। हालांकि अभी तक किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। सुरक्षा अधिकारियों और प्रत्यक्षदर्शियों ने इस बात की पुष्टि भी की है। गाजा में इजराइल और हमास के बीच युद्ध की शुरुआत से इस तरह के हमले अक्सर होते थे, लेकिन ये हमले कई दिनों बाद हुए हैं। अमेरिकी सेना के इराक में लगभग 2500 सैनिक और सीरिया में लगभग 900 सैनिक हैं। 2014 में सरकार के अनुरोध पर देश को इस्लामिक स्टेट से लड़ने में मदद करने के लिए इन सैनिकों को यहां तैनात किया गया था। जी हां, तो वहीं बता दें, एनएसए अजीत डोभाल जी बिम्स्टेक सुरक्षा प्रमुखों की बैठक में करेंगे भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व। जी हां, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोले तो एनएसए अजीत डोभाल जी शुक्रवार यानी आज को म्यांमार में आयोजित होने वाली बहुक्षेत्रीय तकनीकी एवं आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल यानी कि बिम्स्टेक के सदस्य देशों के सुरक्षा प्रमुखों की चौथी वार्षिक बैठक में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व कर रहे हैं। डोभाल ने बृहस्पतिवार को म्यांमार में अपने समकक्ष एडमिरल मोय आंग से मुलाकात की। म्यांमार की राजधानी में यह बैठक सदस्य देशों के समक्ष आने वाली सुरक्षा चुनौतियों से निपटने के लिए महत्वपूर्ण पहलों की रणनीति बनाने और समन्वय स्थापित करने के लिए आयोजित की गई है। तो वहीं भारतीय दूतावास ने इसकी जानकारी देते हुए एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा कि एनएसए अजीत डोभाल आज नेपीता में आयोजित बिम्स्टेक सुरक्षा प्रमुखों की चौथी वार्षिक बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कर रहे हैं। ऐसे में all the best Ajit Doval ji जरूर कहिएगा। तो वहीं बराक ओबामा ने आखिरकार लगाई कमला हैरिस के नाम पर मुहर। बहुत बड़ी और खुशखबरी भरी खबर है कमला हैरिस के सपोर्टरों के लिए, जहां वीडियो में बड़ा खुलासा हुआ है। पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा और उनकी पत्नी मिशेल ओबामा ने अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार के तौर पर कमला हैरिस के नाम पर मुहर लगा दी है। इसके बाद अब उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के चुनाव लड़ने का रास्ता लगभग लगभग साफ हो गया है। शुक्रवार को जारी एक वीडियो में कमला हैरिस ओबामा दंपति से एक फोन कॉल पर बातचीत करती नजर आ रही हैं। ये समर्थन ऐसे समय में आया है जब राष्ट्रपति बाइडन द्वारा चुनावी रेस से हटने के बाद पार्टी के संभावित उम्मीदवार की सूची में कमला हैरिस का नाम सबसे आगे आ रहा है। जानकारों के मुताबिक ये अमेरिका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति रह चुके ओबामा और देश की पहली अश्वेत महिला उपराष्ट्रपति ही रही कमला हैरिस के बीच दोस्ती को भी दर्शाता है। इस वीडियो में पूर्व राष्ट्रपति ओबामा ने हैरिस से कहा कि हमने मिशेल को फोन करके कहा कि हम आपका समर्थन करने और आपको इस चुनाव में जीत दिलाने के लिए हर संभव कोशिश करने पर गर्व महसूस कर रहे हैं। इस वीडियो में कमला हैरिस एक कार्यक्रम के बैक स्टेज में फोन पर बात करती दिखाई दे रही है। वहीं मिशेल ओबामा ने कहा, मुझे तुम पर गर्व है, ये एक ऐतिहासिक क्षण होने जा रहा है। तो वहीं कमला हैरिस ने इस समर्थन के लिए उनका धन्यवाद भी किया। लेकिन दोस्तों ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस प्रकार से डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्ट में पूरा अमेरिका नजर आ रहा है, यानी कि ऑलमोस्ट 50% से ज्यादा पब्लिक नजर आ रही है, और वहीं हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप पर हमला भी हुआ जहां पर वो बाल बाल बच गए, जिससे कि और भी ज्यादा सिंपैथी वोट डोनाल्ड ट्रंप को मिलता दिखाई दे रहा है। लेकिन क्या इस चुनौती भरे माहौल में क्या कमला हैरिस को, कमला हैरिस की पार्टी को डोनाल्ड ट्रंप से ज्यादा वोट मिल पाएंगे? क्या कमला हैरिस अमेरिका की अगली राष्ट्रपति बन पाएगी? मुश्किल तो बहुत लग रहा है, लेकिन आपकी क्या राय है दोस्तों, जवाब जरूर दीजिएगा। ये सवाल का जवाब हम आपसे चाहते हैं और वीडियो को शेयर भी करिएगा जवाब देने के बाद, वीडियो को अंत तक देखने के बाद, ताकि हर कोई अपनी राय रख सके। तो वहीं आपको बता दें कमला हैरिस से जुड़ी खबर, जहां कमला हैरिस ने तोड़ा जूम मीटिंग का रिकॉर्ड, एक साथ ऑनलाइन आई एक लाख से ज्यादा महिलाएं, जुटाए 20 लाख डॉलर। जी हां, अमेरिका के उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के समर्थकों ने जूम में अटेंडेंस का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 90 मिनट से भी कम समय में डेमोक्रेटिक राष्ट्रपति पद की संभावित उम्मीदवार ने 2 मिलियन डॉलर से ज्यादा की राशि जुटा ली है। गड़बड़ियों के बावजूद अब तक की सबसे बड़ी जूम मीटिंग में एक लाख चौसठ हजार से ज्यादा लोगों ने हिस्सा लिया। ऐसे में कमला हैरिस का सपोर्ट तो तगड़ा दिखाई दे रहा है, लेकिन क्या ट्रंप को हरा पाएंगी, ये बताइएगा जरूर। तो वहीं बता दें आईएसआईएस के के बारे में जानकारी देने वालों को मिलेगा अवार्ड पुरस्कार। रिवॉर्ड फॉर जस्टिस ने चलाया अभियान। बता दें संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए के विदेश विभाग के आतंकवाद रोधी पुरस्कार कार्यक्रम रिवॉर्ड्स फॉर जस्टिस आईएसआईएस खोरासान के वित्तीय तंत्र को बाधित करने में जानकारी देने वालों को 10 मिलियन डॉलर का इनाम देने की पेशकश कर रहा है। अफगानिस्तान में स्थित आईएसआईएस के प्राकृतिक संसाधनों के दोहन के जरिए फंड जुटाता है। इसमें अफगानिस्तान के नंगरहार में आकर्षक टाल्क खदानों से फंड प्राप्त करना, साथ ही इन संसाधनों की देश से बाहर तस्करी करना शामिल है। अमेरिकी वित्त विभाग के मुताबिक आईएसआईएस के कराधान स्थानीय आबादी और व्यवसायों से जबरन वसूली के जरिए भी फंड जुटाता है और मुख्य आईएसआईएस आतंकवादी संगठन से कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट प्राप्त करता है। तो वहीं बता दें, pakistan के लिए अमेरिका ने खोला खजाना, क्या चीन को छोड़ देगा pakistan? शहबाज सरकार ने कर दिया बड़ा ऐलान। दोस्तों, अमेरिका ने pakistan को चीन के खेमे में पूरी तरह से जाने से रोकने के लिए आर्थिक मदद का ऐलान कर दिया है। बहुत बड़े आर्थिक मदद का दोस्तों अमेरिकी की संसद से अनुरोध किया गया है कि pakistan को एक करोड़ डॉलर की मदद दी जाए। इससे यह बहस छिड़ गई है कि क्या pakistan अब चीन की गुलामी छोड़कर अमेरिका के पास फिर से जाएगा। इस पूरे मामले में अब pakistan के विदेश मंत्रालय ने चुप्पी तोड़ी है। pakistan ने कहा है कि वो चीन के साथ अपने करीबी रिश्ते बनाना जारी रखेगा। pakistan के इस बयान से साफ है कि वो अमेरिका से दोस्ती जरूर बढ़ाएगा, लेकिन यह चीन की कीमत पर नहीं होने जा रहा है। चीन pakistan में सीपीसी परियोजना चला रहा है, जिसमें 60 अरब डॉलर खर्च किया जा रहा है। चीन की ओर से ग्वादर में नौसैनिक अड्डा भी बनाया जा रहा है। दोस्तों, pakistan के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि pakistan ने पहले भी कई बार कहा है कि वो एक की कीमत पर दूसरे देश के साथ रिश्ता नहीं बनाना चाहता है। हमारे लिए अमेरिका और चीन दोनों के ही साथ रिश्ते महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि चीन pakistan का सदाबहार रणनीतिक भागीदारी है और आगे भी pakistan की सरकार इस रिश्ते को मजबूत करती रहेगी। यानी कि अमेरिका फंड दे दे ठीक है, लेकिन China के साथ रिश्ते खराब नहीं करेगा pakistan. ये pakistan का बयान है। तो वहीं आपको बता दें, एक्सपर्ट ने बताया pakistan की सबसे बड़ी भूल, कहा आज भी कारगिल जंग से pakistan उबर नहीं पाया है। जी हां, भारतीय सेना के साथ ही पूरा भारत हर साल की तरह आज भी यानी 26 जुलाई को कारगिल युद्ध में भारत को मिली जीत को विजय दिवस के रूप में मनाता है। ये वही तारीख है जब भारतीय सेना ने pakistan के सैनिकों को खदेड़ कर कारगिल की सभी चोटियों पर कब्जा कर लिया था। ये भारत के लिए बहुत बड़ी जीत थी। इस जीत महत्व इसलिए भी और ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि उस समय तक pakistan भी परमाणु संपन्न देश हो चुका था। इसके बावजूद Indian Army बगैर किसी प्रेशर के, बिना किसी दबाव के मजबूती के साथ जंग में खड़ी रही और जीत हासिल की। इस युद्ध को pakistan के जानकार pakistan की सबसे बड़ी मिस्टेक, सबसे बड़ी भूल बताते हैं। उनका मानना है कि इस युद्ध से pakistan आज भी उभर नहीं पाया है। जी हाँ, पाकिस्तानी पत्रकार आरजू काजमी ने कारगिल युद्ध को लेकर pakistan के एक्सपर्ट डॉक्टर इश्तियाक अहमद से अपने यूट्यूब चैनल पर बात की। इस दौरान इश्तियाक ने बताया कि कारगिल ऐसी जंग थी जिससे pakistan अभी तक उभर नहीं आया है। डॉक्टर अहमद ने बताया कि मई उन्नीस में भारत और pakistan दोनों परमाणु परीक्षण थे और आधिकारिक तौर पर दोनों देश परमाणु संपन्न बन गए थे। इसके बाद दोनों देशों के नेताओं ने तय किया था कि अब परमाणु हथियारों से जंग तो हो नहीं सकती है, ऐसे में दोनों देशों को अमन के रास्ते पर ही आना चाहिए। इससे जुड़ा एक किस्सा भी आपको बताते हैं। जब अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने पीएम अटल बिहारी को किया था फोन तो परिवार के साथ भाग गए थे नवाज शरीफ। जी हाँ, इस युद्ध के दौरान कई देशों के दबाव भी झेले गए, लेकिन तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी पीछे नहीं हटे। चारों तरफ से गोलीबारी और तोपों की आवाज से pakistan के पीएम नवाज शरीफ तो इतने ज्यादा डर गए थे और वो पूरे परिवार के साथ अमेरिका भाग गए थे। जी हाँ, फर्स्ट पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक आज कारगिल की लड़ाई को 25 साल हो गए हैं और इस युद्ध को रोकने के लिए अमेरिका ने अहम भूमिका निभाई थी। तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने अटल बिहारी वाजपेयी और नवाज शरीफ से लगातार बातचीत की थी। कई रिपोर्ट बताती हैं कि अमेरिकी राष्ट्रपति क्लिंटन ने नवाज शरीफ को उस वक्त काफी हड़काया भी था। क्लिंटन ने वॉशिंगटन बुलाकर नवाज शरीफ से स्पष्ट कहा कि वो कारगिल से अपनी सेना को वापस बुला ले, यानी कि उस टाइम नवाज शरीफ अपने परिवार की फिक्र करके अमेरिका भाग गए। उनको कोई फिक्र नहीं थी कि pakistan की जनता मारी जाएगी। इससे क्लियर दिखाता है, क्लियर चीजें झलकती है कि पाकिस्तानी पीएम उस समय के नवाज शरीफ को pakistan से प्यार नहीं था। जी हाँ दोस्तों, लेकिन अपने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी जी भारत देश के लिए दिलो जान से आगे आ गए थे। ऐसे में जब अटल बिहारी जी की बात हमने याद की है दोस्तों, तो उनको याद करते हुए श्रद्धांजलि अवश्य दीजिएगा। और दो अच्छी बात है, सबसे बेस्ट चीज आपको दो अटल बिहारी जी की क्या लगती थी कमेंट में लिखकर अवश्य बताइएगा। देखते हैं कौन कौन सी यादें जुड़ी हैं आपकी उनके साथ, तो वहीं बता दें। ये थी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। मिलता अगली बड़ी खबर में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।